हेलो एवरीवन, आपका एक और बार स्वागत है Espresso के चैनल पे, जहां पर कि हम रन कर रहे हैं एक बहुत ही एक्साइटिंग Swing Trading की सीरीज। अभी तक हमने Swing Trading के बारे में इतनी सारी चीजें जान ली है और अभी तक आपने अगर उन वीडियोस को देखा नहीं है तो जाके Espresso के चैनल पे चेकआउट जरूर कीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बिकॉज काफी इंटरेस्टिंग इसी तरह के इंफॉर्मेटिव वीडियोस आगे भी आएंगे। कमेंट्स में आपके डाउट जरूर लिखिएगा और लाइक्स में कंजूसी मत कीजिएगा, ताकि इस तरह के लर्निंग वीडियोस आपके लिए कंटिन्यू होते रहें। तो हम ना अभी तक इंडिकेटर्स के बारे में बात कर चुके हैं, हम बात कर चुके हैं किस प्रकार से हमें कैंडलस्टिक्स आइडेंटिफाई करना चाहिए, लेकिन अब सवाल आता है कि हम वॉल्यूम के साथ कैंडलस्टिक का कॉन्फ्लुएंस कैसे बना सकते हैं और उसके बेसिस पे कैसे ट्रेड कर सकते हैं। That is very important. तो आज की इस वीडियो में हम वो समझेंगे। तो दोस्तों उसके लिए ना हम कुछ थोड़े रियल लाइफ एग्जाम्पल्स लेने की कोशिश करते हैं। जैसे कि अभी हमारे पास स्क्रीन पे कुछ स्टॉक्स हैं, लेट्स टेक, या फिर चलिए कुछ रैंडम स्टॉक्स ही ले लेते हैं। तो सबसे पहले तो हम बड़ी स्क्रीन पे जाते हैं, let's go to a larger screen and uh, let's look out for, let's say, Reliance. ठीक है, we went to Reliance, Reliance Industries, and uh, ये हमने ऑलरेडी हमारे एक सेशन में बात करी थी कि इस वाले रेंज को जैसे ही ब्रेक करेगा ऊपर जाएगा, and that is clearly evident. और यहाँ पे सपोर्ट की हमने बात करी थी, both have actually worked out, but for now हम ब्रैग नहीं करना चाहते हैं कि we already talked about these things in the series. हम पॉइंट की बात करेंगे। हम यहां पर जाके इंडिकेटर्स पे जाके हम एक वॉल्यूम का पैनल लगा देंगे। Now why volume is very important, पहले आपको ये चीज समझनी पड़ेगी। देखिए वॉल्यूम ये दर्शाता है कि बायर्स और सेलर्स मिलके मार्केट को किस तरफ मूव करना चाहते हैं या किसी स्टॉक को किस प्रकार से मूव करना चाहते हैं। जाहिर सी बात है, स्वाभाविक सी बात है, higher volume gives you more confirmation कि ये पर्टिकुलर स्टॉक किस डायरेक्शन में जा सकता है, ये कहां से पलट सकता है, दोनों चीज कहां जा सकता है और कहां पलट सकता है। देखिए जहां पर सबसे ज्यादा वॉल्यूम होगा वो क्यों होगा, तीन रीजंस है। पहला रीजन होता है कि भैया इंस्टीट्यूशनल एक्शन काफी ज्यादा वहां पर हुआ है, that is number one. Second reason क्या होगा, सेकंड रीजन ये होता है कि वहां पर जितने सारे लोग ट्रेड कर रहे हैं या तो उनका स्टॉप लॉस हिट हो गया है तो there is a massive action, और तीसरा काफी सारे एल्गो ट्रेडर्स का कॉन्फ्लुएंस पॉइंट वो होता है, वहां पर या तो उनका टारगेट होता है या तो स्टॉप लॉस होता है। एंड यूजुअली देखा गया है कि हिस्टोरिकली जहां पर सबसे ज्यादा वॉल्यूम एक्शन होता है वहीं पे या तो टर्निंग पॉइंट होता है या तो कंटिन्यूएशन पॉइंट होता है। कैसे, एग्जाम्पल देखते हैं। रिलायंस के chart पे मैं अगर क्लियरली देखूं तो ये वाला पर्टिकुलर कैंडल है जहां पर कि रीसेंट टाइम फ्रेम्स में मैं डेली कैंडल पे देखूं तो बहुत ज्यादा वॉल्यूम हुआ है। एक तरीके से अगर आपने लास्ट वीडियो देखा है तो मैं कहूंगा कि ये बियरिश इनगल्फिंग तो नहीं है but clearly a very bearish sign यहाँ पर हुआ है। और आप देख रहे हो इसके पहले ट्रेंड काफी नेगेटिव था। जाहिर सी बात है बहुत सारे लोग सिर्फ कलर ऑफ द कैंडल देख के इसको शॉर्ट इस दिन करते स्विंग ट्रेड पे, लेकिन क्या लगता है आपको वो पैसे बनाते या फंस जाते? वो फंस जाते, बिकॉज दे डिडंट रियलाइज कि वॉल्यूम को आपको जज कैसे करना है। यहाँ पर आपको वॉल्यूम ऐसा जज करना चाहिए था कि ये बहुत टाइम से नीचे गिर रहा है and there was an ultimate action which took place over this candle. The low of candle was over here. तो चलिए let's draw one line over here where there was a low. So this is precisely जहाँ पर रिलायंस ने उस समय पे लो बनाया एंड उसी कैंडल के हाई के आसपास हम एक और कैंडल ड्रॉ कर देते हैं, correct. So now basically what happened is a lot of people जो यहाँ पर अगले दिन सेल करने बैठे होंगे वो ना सेल हुआ ना बाय हुआ, टाइम पास में एक पूरे रेंज में इसको रिलायंस ने कैप्चर इन कर लिया। तो आपको पहली चीज समझनी चाहिए थी कि अगर इतना बड़ा वॉल्यूम एक्शन हुआ, if the big players or the institution still wanted to continue to sell, तो ये नेक्स्ट डे भी फॉलो अप एक्शन होता, बट कहीं ना कहीं सेलिंग इस दिन एब्जॉर्ब हुई and that is why my dear friend वो कुछ दिन तक जब नहीं किया, यहाँ पर एब्जॉर्प्शन हुआ, एब्जॉर्प्शन हुआ and in days to come it went up. तो बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि अगर रेड कैंडल है विद गुड वॉल्यूम इसका मतलब सेल करो, यहाँ पर आप सबसे बड़ी मिस्टेक करो और ये केवल एक्सपीरियंस्ड लोग ही आपको बता सकते हैं। तो आपकी पहली सीख क्या होनी चाहिए? पहली सीख ये होनी चाहिए कि volume is not just a continuation point, it is also a reversal point. तो आप अगर ये सिंपल सा लाइन इधर कैप्चर करते तो आपको दिख जाता कि इस पर्टिकुलर कैंडल ने भी यहीं पे सपोर्ट लिया, मोटा मोटी ये सारे कैंडल भी इस एरिया को रिफ्लेक्ट कर रहे हैं and that is where the bounce actually took place. तो काफी सारे लोग अब बोलेंगे अरे यार मैंने शॉर्ट किया था फिर गैप अप हो गया, market is manipulated. First of all आपको इन रेंज में गैप, अ, इन रेंज में आपको शॉर्ट करने की जरूरत ही नहीं थी। क्यों जरूरत नहीं थी? बिकॉज आप शॉर्ट करते हो तो आपको पहले ये तो देखना था ये वाला लेवल अगर टूट जाता था, line which you have drawn, उसके बाद आप शॉर्ट करते तो सेंस बनता। तो यहाँ पर आपको शॉर्ट नहीं करना था। नेक्स्ट चीज जो आपको वॉल्यूम में ध्यान रखना है कि it is not just reversal point, it is also a continuation point. How? थोड़ा सा हम यहाँ पर पीछे चलते हैं और यहाँ पर हम जब पीछे जाते हैं तो देखिए आपको मोटा मोटी वॉल्यूम हर जगह सेम दिख रहा है, थोड़ा इधर स्पाइक आ रहा है बट फिर मोटा मोटी सेम दिख रहा है। हम जैसे अब थोड़ा सा पीछे जाते हैं तो हम देखते हैं कि कहाँ पर एक मेजर सोर्स ऑफ एक्शन हुआ है। यहाँ पर अभी देखिए आपको एक रेड कैंडल मिला और वहाँ पर एक बहुत तगड़ा वॉल्यूम एक्शन हुआ है, but that doesn't mean that आपको यहाँ पे शॉर्ट करना है। तो now I will give you a very simple hack जिससे कि आप वॉल्यूम के कॉन्फ्लुएंस के बेसिस पे, एक प्राइस एक्शन बेसिस पे स्विंग ट्रेड ले सकते हो। सिंपल सा चीज करना है आपको, जहाँ पर सबसे ज्यादा volume action historical time frame पे विद इन सिक्स मंथ्स हुआ है उस कैंडल को पहले पिक कीजिए। दूसरी चीज आपको क्या करना है, उसके रेंज को मार्क कर दीजिए, एज सिंपल एज दैट। तो यहाँ पर जैसे कि ये वाला कैंडल हो गया।
एंड इसी कैंडल के लो रेंज को मार्क कर दीजिए और जिस साइड भी एक प्रॉपर बड़ा सा कैंडल बन जाए उस तरफ का आप ट्रेड ले लीजिए। तो जाहिर सी बात है एक अप मूव में आपका वैसे भी बायसनेस एक अप साइड पे होना चाहिए, because whenever you are trading trend is your friend, और ट्रेंड यहाँ पे पॉजिटिव है तो आपको पॉजिटिव लेना चाहिए। तो यहाँ पर अगर आप एक पॉजिटिव सेंस में भी इस पे ट्रेड लेते हो तो यहाँ पर एक बुलिश ब्रेकआउट आता है, आपको बस यहाँ पर एंटर कर लेना चाहिए था और आपको आराम से तीन से चार दिन के अंदर बहुत ही मैसिव स्विंग मिल जाता है। तो आज वॉल्यूम के बारे में हमने क्या सीखा? पहली चीज है वॉल्यूम आपको कंटिन्यूशन पैटर्न भी देता है और रिवर्सल पैटर्न भी देता है। वॉल्यूम के साथ अगर जो कैंडल्स हमने लास्ट सीजन में समझे थे, लास्ट एपिसोड में समझे थे, हम उनको ऐड कर लेते तो और अच्छा क्राइटेरिया मिल जाता है। एंड फाइनली हमको एक चीज समझनी पड़ेगी, केवल कैंडल देख के हमको ट्रेड नहीं करना है, अगर स्विंग ट्रेड अच्छे से करना है तो वॉल्यूम्स का भी सहारा लेना पड़ेगा। लेकिन आपके दिमाग में सवाल आया होगा ना कि चलिए अब हमने ये सारी चीजें तो समझ ली, पर अगर हम chart पे इन लोगों को प्लॉट करें तो किसी प्रकार से क्या हम कुछ पैटर्न्स या एटलीस्ट ट्रेंड लाइन के बेसिस में हम स्विंग ट्रेड ले सकते हैं? बिल्कुल ले सकते हैं, लेकिन वो जानने के लिए आपको कमेंट्स में अपने डाउट्स लिखने पड़ेंगे, इस वीडियो को लाइक करना पड़ेगा ताकि जल्द से जल्द हम अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ आए। Till then keep learning, keep growing, keep investing and keep trading.
Securities market में निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है। स्कीम से संबंधित सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें।